हालो फ्रेंड्स, वेलकम टू बिद्धेळोय। तो फ्रेंड्स, आजीरो इवीडियोरे आमें डिसकस करीबा पॉलिटिरो इम्पोर्टांट किछी 50 कोस्चिन्स कुँ तो इब्बे चलन्तु आमें कोस्चिन्स कुडा को देखीबा तो कोस्चिन्स कु स्टार्ट करीबा अगरो मों कहीरो कि भी कि आपण मनें ओफकमिंग जहां भी एक्जाम पाई प्रिपयार कोरू चोंती जो उतिरे कि आपण मनें करो पॉलिटिरो कोस्चिन आशुची तो सब्बू एक्जाम पाई वीडियो ती हेल्फूल रही बो तो आपण मनें कोस्चिन्स कु देखांतु केतना करेक्ट करीबा चोंती आपण मनें कमेंट सिक्साने लिखी की जणे बे तो प्रथमा कोस्चि आपण मनें कोस्चिन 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 राय मेहता जो कॉमेटर होईची तवेटा सेट आफ हेदिला तार उद्धिस कौन थिला तवेटी अप्सेंस कुड़ा देखां तू कोड अरहीपा करेक्ट आंसर तवेटी करेक्ट आंसर होची अप्शन एठी B जुड़की होची काण न सजेस्टिंग मेजर्स पर बेटे एफिएंसी इन इंप्लिमेंटेशन अफ दे कम्यूनिटी डिवलोप्मेंट प्रोजेक्ट तवेटर होची करेक्ट आंसर जोड़की होची अप्शन B नेक्स्ट कुश्चिन रोची तवेटर इस अपाइंटेड बाई तोसिल्दार पंट ही थांदी कहा द्वारा तवाठी देखांदू अप्शन्स कुड़ाकू तवाठी करेक्ट आंसर कोई रोखुची करेक्ट आंसर रोची अप्शन D जोड़की होची दो बोड आफ रेविन्यू तवा अप्शन D रोची थी करेट नेक्स्ट कुश्चीन रोची बलबंत्राय मेहता कमेटी इस रेलेटेट टू तवाठा कहा सत्वा रेलेटेट तवाठी करेक्ट आंसर रोईबा अप्शन A पंचायती राज तवा अप्शन A रोची थी करेक्ट तवा परा कुश्चीन देखांदू रोईची The Grammar J no future act was passed in the year Grammar J no future act केभे पासी थी थी ला पाख को यं पासी थी देखांदू करेक्ट आंसर रोईबा अप्शन रेठी अपण मन्याँकरू C जुटकिऊची 2008 तवा मन लख्यबे 2008 होची रोची थी correct answer. Next row chi constitution day और sambhidhan divas is celebrated on. Constitution day बा sambhidhan divas के बे celebrate ही थाए. The correct answer रहबठी option A 26th of November the option A row chi correct. ता परा question row chi which part of the Indian constitution is called the heart and soul of the constitution according to Dr. B.R. अम्बेदकर. The B.R. अम्बेदकर को अनुजई से कहुची कि अमारो co-part को आमें कहुच हो जोंदी Indian constitution लो co-part को आमें कहुच हो जोंदी कि heart and soul of Indian constitution आमें ताको कहुच हो जोंदी. The co-part देखन्दू correct answer row chi एठी काणो the option जोड़ा की होची A रोहिबो जोड़ा की होची काणो the right to constitutional remedies the right to constitutional remedies जोड़ा की होची article 32 रोहिबो तो सेगुच होची तक को आमें कहुच होंदी सेपाट्टी को आमें कहुच होंदी अमारो heart and soul of constitution तानुगरी येटी option A रोहिची correct next question रोहिची the 42nd constitutional amendment is so big what is it called? तो तक को आमें कहुच होंदी तो 42nd constitutional amendment रोहिची तरो येटा बहुत बोड़ाव तो तरणुगरी के आमें तक को कहुच होंदी 30 correct answer कोंदी तो correct answer रोहिची option D तक को आमें कहुच होंदी mini constitution option D रोहिची correct who was the first woman speaker of lukhsabha the first woman speaker lukhsabha तो correct answer होची मीरा कुमार तो option C रोहिची correct तरठी additional information भी दिया जेची अपनमाने देखी परेवे तो 15th लोकhsabha speaker 2009-2014 तरठी अन्यों मानां को जुँद नागडा रोहिची option ले सुमीत्रा महाजन जी की अमारा 16th लोकhsabha speaker प्रती बाफाटी लोग जुँद फास्ट ओमन प्रेशिदेंट अव इंडिया रो जोदी देखीवा 12th President of India नजमा हिफ्तुर रो गवनर रोप मौनीफुर तो ये गोडा मनना के में कीशा additional information which of the following schedules of the Indian constitution contains the provisions regarding amendments, allowances, privileges of the President of India तो को स्केडियूल रहुची ये गोडा तो स्केडियूल टो को उटा तो अटे देखांदू correct answer हुची option एठी B जोडा की हुची अमारो second schedule तो मनना के में एठा second schedule ता परा कुश्चिन देखांदू एठी additional information गोड़ा दिया जीची अपड मनना स्केडियूल को मनने भी रोखी परी बे तो को स्केडियूल काहा रिगार्डिंग शितायती रोहीची additional information how many schedules are there at present in the Indian constitution तो Indian constitution दे at present के तेड़ा schedules रोहीची तो correct answer हुची option एठी D चुड़ा की हुची बारोटी in which of the following schedules of the Wildlife Protection Act 972 is the most common wild cat in India फेलिस चौस लिस्टे तो को स्केडियूल तो correct answer हुची बार्टी अपशीन भी जुड़ा की हुची schedule 2 बास second schedule under V's schedule of Indian constitution is the form of oath or affirmation of a judge of the Supreme Court mentioned तो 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 इड़ा हुची correct answer रोहीची अमारो option D चुड़ा की हुची third schedule the 12th schedule of the constitution deals with whose functions तो इड़ा हुची तो इड़ा हुची तो इड़ा deal करुची co-functions है तो तो इड़ा हुची correct answer हुची option C जुड़ा की हुची अमारो regarding municipalities तो option C हुची correct how many languages have been listed in the 8th schedule of Indian constitution तो किते टा language listed हीची 8th schedule दे अमारो Indian constitution लो तो correct answer हुची option B 22 languages 30 languages खुड़ा रो नाम अध्य हर्टी रहीची आपड मन्तको देखी परीबे course schedule कहा सेता related सेता बेठी notes रेठ आपड मन्तको पाई रखाईची आपड मन्तको मन्तकों मन्तकों की परीबे तो इड़ा को मने रखेले आपड मने questions को से अकडिंगली कोरी परीबे तरटे देखांथू correct answer रहेबा option A जड़ागी होची second schedule which one of the following schedules of the constitution of India contains provisions regarding anti-defection तो देखांथू correct schedule रहेबा तो correct answer होची option D जड़ागी होची 10th schedule तो को उटा अपड मेरे question देखची होंदी तो ये question देखची रहे मने किछी बुझी वरो नहीं कि बड़ो डाइरेक्ली आपड मन्त को मने रखेवे facts को आउसे आकडिंगली questions कोडा करीबे तो ता परो question देखची देखणदू how many languages were initially included in the 8th schedule of the Indian constitution प्रथा में 8th schedule ले कितिदा language include हे थिला तो correct answer होची option A 14 तो चोओ दोटी language प्रथा में include हे थिला ता परेशना 22 तो चोओ दोटी ता परेड होची how many items are there in the 11th schedule of the constitution of India तो केतेड़ items रोची तो correct answer होची थि option C जुड़की होची 29 तो option C होची correct तो 9th schedule to the constitution of India was added by the तो को amendment act दोटा होची आट करा जाइतला तो देखन दो correct answer होची option C, 1st amendment act तो तो option C होची correct अंडर schedule अमरो जुड़ होची 7th schedule of the constitution the subject education lies under which list तो education तो कोव लिस्ट रोची तो education तो होची अमरो answer होची option D, concurrent list तो option D रोची correct which of the following languages is not included in the 8th schedule तो कोव language तो include है नहीं तो यहटा देखन तो correct answer होची यह D, जुड़की होची English तो मनने रखी बें जुड़की जुड़की तो रोची लांग्वीजी सुड़र नाम अनन रखी बें ता भी तोरू कोवटा include है ची कोवटा है नहीं ती भी पहचे अरीबा question तो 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 नुगरीके D रोची अठी correct which of the following articles stipulates that the law declared by the supreme court salvi binding on all courts within the territory of India तो को आर्टिकल अननों सारे रोची तो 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 correct answer होची अप्सिंसी जुड़की होची article 141 which article of the Indian constitution provides for the establishment of panchayats तो को आर्टिकल अननों जुटा की establishment of panchayats तो correct answer होची ती option C जुड़की होची article 243 which of the following articles of the constitution makes the advice of the prime minister and his council winding on the president of India ती क्तकी तो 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 कर्ट आ्चर अचारूची article 74 तो को तो चारिकल मौची तो को तो तो को एक समयोचीशले तो होची तो the Indian constitution provides पर अं इंडिपेंडेंट ओफिस अफ द आमारा जू कम्ट्रोराल आड ओडिटर जैनरल अफ इंडिया तो को आर्टेकल अनुरसर रहेबा तो करेक्ट आंसर होची अप्शिन ए आर्टेकल 148 तो एटाओची करेक्ट आंसर वटी इस रिटेन अन आर्टेकल 4 जूडँ कहां जाएची अव एटाओची आडिया तौ आप्शिन द आर्टेकल 148 तो कों लेखा जाएची तो करेक्ट आंसर होची अप्शिन ए ती सी जूडँए होची इंडिया भारत विल वी अ उनियन अप श्तेट्स तो ऑप्शिन सी रोची, करेक्ट आर्टिकल 32 बिलांस तो वीच पार्ट अब दर इंडियन कांस्टिचीशन आर्टिकल 32 इंडियन कांस्टिचीशन दो कोव पार्ट रहोची ता करेक्ट आंसर होची एठी option अपड़ मना करो C, एच्टोड़ योची पार्ट 3 ता माने रखे में एठी नोट्स रे जहाँ अडिस्टनल इंफरमेशन दिया आएची कोव पार्ट अमारो जेती के option अची सही रिगार्डिंग एठी नोट्स रे अडिस्टनल इंफरमेशन दिया आएची अपन मने सब्बू जाको facts को मनन रखे में बिकाज सब्बू जाको facts होची वेरी वेरी इंपोर्टन अपन मने जेकोडों सी भी बूख होँ जेकोडों सी सोर्सेश रू होँ अपन मने collect करी की note down करी की information को मनन रखे आपाई ट्राय करी बे next question दोची the special provisions in article 370 1G of the constitution of India relate to the state of the co-state the correct answer होची एठी मिजोरा ता option C रोची correct article 239 deals with ता अठी correct answer काणड है बा the correct answer होची option B जोड़े क्योची administration of union territories by president V's article of Indian constitution defines the money bill co-article the correct answer दोखंदू एठी रोहे बा option D जोड़े क्योची article 110 by 110 next रोची which of the following article is related to freedom to manage religious affairs ता को article freedom to manage religious affairs ता रोची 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 article 26 which articles of the Indian constitution covered the fundamental right against exploitation ता एठी देखंदू correct answer रोहे बा option D articles 23-24 which article of the constitution of India mentions that the loksabha must have a speaker and a deputy speaker there is a that the आपर आपर Constitutional of India mentioned करेट कि आपर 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 the following articles of the constitution of india abolishes untouchability 30 correct answer article 17 option b correct the president of india can be impeached for violation of the constitution under which article the impeachment process that a co article on the correct answer article 61 under which article can the supreme court issue a writ the co article on the supreme court issue a writ the correct answer option b article 32 a citizen of india will lose he's or her citizenship if he or see the correct answer is renunces indian citizenship the option a row is correct the lose is correct according to citizenship act which are the following is not a condition for becoming a citizen of india qowt are not a condition which are the correct answer option d acquiring property next row which are the following areas has been exempted from the purview of citizenship amendment act 2019 the correct answer option c rar kha che ho chhi the six schedule areas next question nai che which are the following is not a condition for acquiring the citizenship of india 30 the kandhu not a condition kha chhe the correct answer ho chhe holding property the option b ro chete correct the citizenship act 1955 doesn't deal with the kha che the correct answer which is not a condition of india in which part of the constitution of india we find the rovizal relating to citizenship the co part the correct answer ho chhi option b jodak yo chhi part 2 with reference to india अपरें तर्टे देखांतू, तो परें स्टेटमेंट्स गुड्य कुम सब्केमा, मिन्हाउन्टे यह रिजा है कि तression by birth can become head of the state, तो किसे स्टेटमेंट्स विवह भाय होगा, तो के बार्द सेतमेंट्स गणा रिज्टेजेंशिप को बिता है, cannot be deprived of it under any circumstances तो second or third statement होची अमरो correct नू है तो तेड़ों करी की correct code आ पचार ची जेतो तो correct होची only one जोड़े की अमरो first statement है तो ये रोची correct from where was the principle of single citizenship in India taken तो देखन दो correct answer है बाठी code आ तो correct answer होची option A जोड़े कोची England option A रोची correct next question दोची the category of overseas citizens of India was entered in the Citizenship Act of India through an amendment in the year को येर रे तो येर होची काणो दा येर होची option B रोची 2005 ता परा कोची दोची citizenship ends when the number of consecutive years of stay out तो किते consecutive year बाहरे रोही ले citizenship तो अमरो end ही जी बाहर तो number अप से कोच जो consecutive year किते तो किते नमबर किते तो correct answer होची option D 7 years which articles of Indian constitution are related to citizenship तो को गुड़ा अमरो जो रोही ची article अमरो related होची कहा से तो ना citizenship से तो तो correct answer होची option C जो रोही होची article 5 to 11 what are the ways through which one can lose Indian citizenship तो एठी दिखन दो correct answer होची option D which type of citizenship is provided by the constitution of India तो को टाइब citizenship provide जो रोही ची तो correct answer होची option A single citizenship A रोही correct the citizenship amendment act falls under which one of the following parts of the constitution of India तो को पाटर होची तो citizenship amendment act तो correct answer होची option B जो रोही होची part 2 तो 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 correct answer होची option B तो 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 अमारो 50 तो important questions अमे धी cover कर ले तो आसा कर ची वीडियो तो आपड़मानका पाई helpful ले इत्पो वीडियो उस्पसंदासले वीडियो को like करूथिवे अंड़ सेयर नियाते भाबरे करूथिवे so thank you for watching